असलामलेकुम व्यूर्स वेलकम तो मैं चैनल मैंने आपको स्टार्ट करवाई एक्सराइज 1.3 और क्वेसन नंबर 3 यह जो के इंपोर्टन एक्सराइज है और इसमें हम यूज कर रहे हैं थियूर्म को जो कि थीटा इंग्रेडियन है ने में थीटा प्रोच इस जीरो साइन है मतलब आपने क्या करना है कि अगर आपके पास जो एंगल साथ में मल्टिप्लाइज हो रहे है विश्टी डिवाइट हो तो वह इक्वस्टी क्या हो जाएगा वन हो जाएगा अब आपके पास क्वेसन है लिमिन थीटा प्रोच इस जीरो वन माइनस कॉस थीटा एंड अगर हम इसे कांजुगेट से मल्टिप्लाइज करवा दें तो यहां पे आएगा वन प्लस कॉस थीटा डिवाइज बाइड़ बाइज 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 फॉस कॉस थीटा हो जाएगा अब हम नेक्स का करेंगे इस जरे लिमिन थीटा प्रोच इस जीरो अब इसे इसे स्केर थीटा आजाएगा मतलब हमारे पास बन गया स्केर माइनस भी स्केर अब यहां पर आजाएगा साइन थीटा और इदा आएगा वन प्लस पॉस थीटा अब आप क्या कहलेंगे इसे वन लिमिट थीटा प्रॉचिस तो जीडो साइन स्केर थीटा किसके प्रॉचिछ थीटा कीसके प्राबर हो जाएगा हमारे पास आएगा साइन सकेर थीटा के क्योंकि यहां पर एक रिजल्ड है कि साइनस टी टीटा प्लस को सिच थीटा इस इक्वल टू बान होता है और हम इस को उठा को प्लेटो माहिन आजार चाहिए स्था के यहां पर को अपर हमारे पास है से मारे पास है साइन थीटा इनडह फ्लेश कोस थीटा अभ हम इसवाएज here है यहां पर single sign है तो x square जो है वो sign से cancel हो जाएगा तो आपके पास इदर आएगा limit theta प्रोट इस टू 0 इधर रहा गया sign theta और नीचे हमारे पास आगया 1 plus cos theta अब हम क्या करेंगे limit apply कर देंगे limit apply करने से हमारे पास आएगा यहां पर sign जो theta है वो क्या हो गया 0 तीचे क्या होगा 1 plus cos यह भी हो जाएगा 0 अब sign 0 क्या होता है 0 1 plus cos 0 क्या होता है 1 तो आपके पास आगया 0 over 2 अगर 0 over 2 है तो हमारे पास क्या हो जाएगा equals to 0 0 किसी पर भी term पर divide हो या multiply हो तो answer मारे पास क्या आता है 0 आता है तो हमारे पास answer इसका 0 आ गया second part का sorry third part अगर आपको समझ नहीं आए तो आप मुझे पोच सकते हैं अब हम start करेंगे इसका four part इसका four part है limit x approaches to pi है और sin x over pi minus x इसके एकवल है हमने यहाँ पर क्या करना है अब देखेगा हमें चाहिए इस theorem के अगर यहाँ पर एंगल है तो साथ वो multiply होना चाहिए तो हम यहाँ पर क्या कर लेते हैं हमें let कर लेते हैं इदर let कर लें यह जो pi minus x है यह किसी और parameter की equal जो pi minus x है वो p की equal है हम यहाँ पर इसे यह let कर लेते हैं अब pi t इदर आएगा तो minus t हो जाएगा और यह जो minus x है वहाँ पर जाएगा तो यहाँ पर plus x हो जाएगा हमारे पास pi minus t is equals to x इसके equal आ जाएगा हम यहाँ पर लिख लेते हैं limit x approaches to pi ठीक है और अब यहाँ पर sin x इसके equal है x x ब्राबर है pi minus t तो जहाँ पर x है वहाँ पर हम क्या लिख देंगे pi minus t and divided by और जिदर pi minus x है वो हमारे पास equal to है t के तो हम यहाँ पर क्या लिख ले रहे हैं t अब यहाँ पर जो दिखिएगा sin pi minus t अब इससे solve करेंगे formula of n करेके तो यह हमारे पास equal to हो जाएगा sin t के तो हम यहाँ पर यह लिख लेते हैं यह आ गया sin t and divided by t already वहाँ पर मजूद है तो इधर क्या हो जाएगा देखिए कर जो एंगल है साथ मर्टिता हो रहा है में वही नीचे डिवाइट हो रहा है यह पूली लिमिट हमारे पास equal to क्या जाएगी 1 के तो हमारे पास equal to 1 complete हो जाएगा इसके बाद हमारे पास इसका question number